भारत की डिप्लोमेसी टॉप गियर में चल रही है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के तीसरे बार प्रधानमंत्री बनते ही भारतीय विदेश नीति की रशिया और यूक्रेन युद्ध के संबंध में अचानक से वो जो गियर था, वो अचानक से टॉप गियर में चला गया है। भारत के एनएसए रशिया पहुँचे हैं और मुलाकात हुई है रशियन राष्ट्रपति व्लादिमीर PUTIN से। यह बहुत अजीब बात है कि पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रशिया का दौरा करते हैं, फिर वो जेलेंस्की यानी यूक्रेन का दौरा करते हैं, जेलेंस्की से मुलाकात होती है और प्रधानमंत्री यहाँ रहते हैं दिल्ली में और तब एनएसए जाते हैं कहाँ? मॉस्को जाते हैं और वहाँ व्लादिमीर PUTIN से मुलाकात होती है। बेचैन और घबराने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि जितने भी ब्रिक्स देश हैं उनके जो एनएसएज हैं उनकी मीटिंग है, यानी कि 10 ब्रिक्स देशों के एनएसएज मॉस्को आएँगे और उनकी बैठक है। अब इसमें सबसे जरूरी बात यह है कि आखिर ऐसे समय में जब दुनिया के अलग-अलग क्षेत्रों में इतनी अस्थिरता है, भारत के ही एक बड़े नेता अमेरिका में घूम-घूम कर जो कुछ कह रहे हैं, और ऐसे में एनएसए का रशिया पहुँचना, क्या कुछ सवाल हैं इनमें जिनको देखने की जरूरत है, या फिर यह भारतीय विदेश नीति की बदलती हुई गति है? और व्लादिमीर PUTIN जब एनएसए से मिलेंगे तो क्या कोई मैसेज ऐसा है जो डोभाल लेकर के गए हैं PUTIN के लिए? क्या जेलेंस्की से वो मीटिंग और उसके बाद दुनिया भर से जो मैसेजेस आए प्रधानमंत्री के पास, या फिर भारत की जिस तरह की आंतरिक स्थिति है, वो चाहे बांग्लादेश को लेकर हो, वो चाहे पीओके पाकिस्तान को लेकर हो, इवन इंडिया चाइना बॉर्डर पर जो पिछले तीन साल से जिस तरह का दोनों ही पीएलए और इंडियन मिलिट्री के बीच जिस तरह का स्टैंड ऑफ है, क्या इसको लेकर भी कोई बातचीत है? तो पहले सबसे जरूरी बात यह है कि मॉस्को में ब्रिक्स देशों के एनएसएस की मीटिंग है जिसमें दस देश पहुँच रहे हैं और उनके एनएसएस की मीटिंग है, इसीलिए डोभाल गए हैं। लेकिन डोभाल का वहाँ पहुँचना और व्लादिमीर PUTIN से मिलना यह बिल्कुल इसी दिशा में है कि शायद रशिया यूक्रेन से संबंधित कोई मैसेज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का लेकर गए हैं। इससे आगे की बात यह है कि अगले महीने यानी अक्टूबर में ब्रिक्स देशों की एक मीटिंग भी है जिसमें प्रधानमंत्री मॉस्को जाएँगे, और इसमें एक जरूरी चीज यह है कि उसमें फिर शी जिनपिंग यानी कि चाइना के राष्ट्रपति भी अक्टूबर में पहुँचेंगे कजान में। और यही बात जरूरी बनाती है एनएसए के इस दौरे को, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि एनएसए वहाँ पर एक सीक्रेट टॉक करें, किनसे? चाइना के एनएसए से, ऐसा हो सकता है। और एक ऐसी मीटिंग की व्यवस्था कराई जाए PUTIN की देखरेख में, क्योंकि आपको पता है कि रशिया यूक्रेन में एक तरह से भारत रशिया की कह लीजिए या यूक्रेन की कह लीजिए, दोनों की तरफ से मध्यस्थता कर रहा है। कि भारत ने हमेशा कहा है कि ये जो बम बंदूक वाली कहानी है ये खत्म होनी चाहिए, बातचीत से मसलों का हल निकाला जाना चाहिए। और हमें जैसे मैंने बताया कि भारतीय मिलिट्री, भारतीय सेना और पीएलए पिछले 2020 के बाद से एलएसी पर, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर आमने सामने है। उस गंभीरता को देखते हुए ऐसा हो सकता है, क्योंकि चाइना के एनएसए भी मॉस्को में मौजूद रहेंगे, तो ऐसा हो सकता है डोभाल और चाइनीज एनएसए की एक मीटिंग हो और उसके बाद ये रास्ता तैयार हो कि अगले महीने जब शी जिनपिंग और मोदी दोनों होंगे मॉस्को में तो एक द्विपक्षीय वार्ता हो। दूसरा, इस मीटिंग को और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो रशिया और यूक्रेन गए, इसको वेस्ट अलग तरीके से देख रहा है और अमेरिका अलग तरीके से देख रहा है। वेस्ट को यह लगता है कि भारत इस पूरे मामले को यूक्रेन रशिया को मध्यस्थता तो करे, निगोशिएट करे, लेकिन वो ये चाहता है कि जब भी निगोशिएशन हो तो वो हमेशा ऐसा लगे जो शांति वार्ता, जो सीज फायर की बात लगातार वेस्ट कर रहा है, वो ये चाहता है ये सीज फायर यूक्रेन के फेवर में हो, जो कि भारत कभी करेगा नहीं। भारत बार बार कह रहा है कि किसी के भी सम्मान के साथ कोई समझौता नहीं होना चाहिए और यही बात वेस्ट को परेशान कर रही है। और ऐसे में एनएसए का पहुंचना, तो मैंने आपको बताया पहले तो कि एनएसए की मीटिंग है मॉस्को में, तो वो भाग लेने पहुंचे। दूसरी बात यह है कि ऐसा हो सकता है कि एक मीटिंग वहां चाइनीज एनएसए के साथ हो। वो मीटिंग इसीलिए क्योंकि अक्टूबर में जब ब्रिक्स की मीटिंग है कजान में, वहां जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग पहुंचेंगे, उससे पहले क्या कोई ऐसी मीटिंग हो सकती है दोनों के बीच, वो द्विपक्षीय वार्ता का एक स्वरूप तैयार हो रहा हो। तीसरी बात यह है, जो एनएसए डोभाल गए हैं उसमें यह बात हो सकती है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कोई ऐसा संदेश जो PUTIN के लिए जरूरी हो, जो भारत और रशिया संबंधों को लेकर के जरूरी हो, वो लेकर के पहुंचे हैं। भारतीय डिप्लोमेसी टॉप गियर में चल रही है। अभी जैसे ये दौरा कंप्लीट होगा एनएसए डोभाल का, प्रधानमंत्री अमेरिका का दौरा भी करने वाले हैं। ट्रंप लगातार कह रहे हैं कि जिस दिन वो व्हाइट हाउस पहुंचेंगे उसके 24 घंटे के अंदर रूस यूक्रेन वॉर रुक जाएगा। मेरा कहने का मतलब यह है कि जब एनएसए डोभाल मॉस्को में है, उनके बयान को ध्यान से सुनिए, जयशंकर के बयान को ध्यान से सुनिए, और एनएसए और PUTIN की यह मुलाकात कोई साधारण मुलाकात नहीं है। इसके जरिए अक्टूबर में होने वाले ब्रिक्स सम्मेलन की शायद वो कुछ तस्वीर आपको क्लियर नजर आएगी। हो सकता है कई सालों के बाद पहली बार कजान में राष्ट्रपति शी जिनपिंग और मोदी की मुलाकात हो जाए और उस मीटिंग से जो स्टैंड ऑफ है बॉर्डर पर, उसको लेकर कोई रास्ता दोनों ही देश निकाल सकें।